ये कहानी एक ऐसे gangster की है जो कि कर्जा वसूली का काम करता है और इसी के चलते इसे काफ़ी गरीब लड़की से प्यार भी हो जाता है, लेकिन एक बीमारी के चलते इसकी कुछ ही दिनों में मौत होने वाली थी। तो अब आगे इन दोनों की ज़िंदगी कैसे कैसे मोड़ लेती है, तो चलिए जानते हैं। तो कहानी की शुरुआत में हम टाई को देखते हैं जो कि कर्जा वसूली का काम करता है। एक दिन टाई कर्जा वसूलने के लिए एक दुकानदार के पास जाता है, लेकिन दुकानदार कहता है मैंने सारे पैसे घर के खर्च और बच्चों की स्टडी में खर्च कर दिए, जिसे सुन टाई को काफ़ी गुस्सा आता है। तो वो एक तेल की बोतल उठाकर अपने साथ साथ दुकानदार को भी मारने की धमकी देता है, जिस धमकी से डरकर दुकानदार अपने सारे पैसे निकालकर टाई को दे देता है। लेकिन टाई एक गुंडा होने के साथ साथ एक अच्छा इंसान भी है जो अपनी तरफ से कुछ पैसे निकालकर दुकानदार को दे देता है और कहता है कि इन पैसों से तुम अपने घर के खर्च और बच्चों की स्टडी पूरी करो। और इन्हीं अच्छी बातों की वजह से बहुत से लोग उसे पसंद भी करते थे। अब इसके बाद टाई का बॉस उसे एक और आदमी के पास कर्जा वसूलने के लिए भेजता है जो कि बीमारी के कारण हॉस्पिटल में भर्ती था। और वहीं पर टाई की मुलाकात होती है एमा नाम की एक लड़की से, जो कि उसी कर्जदार की बेटी थी और उसी हॉस्पिटल में काम किया करती थी। अब यहाँ पर टाई को लग रहा है कि वो बूढ़ा आदमी कर्जा देने के कारण कोमा में चला गया है, तो वो अपने लोगों के साथ उस बेचारे मरीज को परेशान करने लगता है। एमा काफ़ी दुखी और गुस्से में थी, लेकिन वो लाचार भी थी क्योंकि उसके फादर ने पैसे लिए थे, तो अब उसे उस पैसे को देना तो पड़ेगा ही। अब क्योंकि एमा के पास पैसे नहीं थे तो एमा को उनके एक एग्रीमेंट पर साइन करना पड़ता है, जिसके हिसाब से एमा को जिंदगी भर उनका कर्जा भरना पड़ेगा। अब वही हम टाई को देखते हैं, जिसे एमा को देखकर पहली नज़र में ही प्यार हो जाता है, जिसके बाद से ही वो उसका पीछा करना शुरू कर देता है। और फिर एक दिन मौका देखकर टाई एमा से ड्रिंक के लिए पूछता है, जिस पर एमा को ना चाहते हुए भी उसे हाँ करना पड़ता है क्योंकि एमा उसकी कर्जदार है। लेकिन अब यहाँ पर एक प्रॉब्लम हो जाती है क्योंकि टाई को नहीं पता कि लड़कियों से कैसे बात की जाती है, तो वो एमा के साथ ऑर्गन ट्रांसप्लांट की बातें करने लगता है, जिससे एमा को लगता है कि शायद वो मुझे धमकी दे रहा है, जिस बात से गुस्सा होकर एमा उसे गाली देकर चली जाती है। अब हम टाई के घर को देखते हैं जहाँ पर वो अपने फादर और भाई के साथ रहता है और उसकी नेफ्यू के अलावा घर में उसकी कोई भी इज्जत नहीं करता। उसके फादर अपने बेटे से काफ़ी परेशान हो चुके हैं क्योंकि टाई चालीस साल का हो चुका है और उसका अभी तक कुछ भी ठिकाना नहीं लगा, जिस कारण टाई का अपनी फैमिली के साथ झगड़ा होते रहता है। अब टाई को एमा की काफ़ी याद आ रही थी, तो वो उससे मिलने के लिए हॉस्पिटल चला जाता है, जहाँ पर वो उससे पूछता है कि तुम इतना सारा कर्जा कैसे भरोगे। लेकिन एमा उसे एक बार फिर से गालियाँ देते हुए कहती है कि तुम मुझसे दूर रहो, मैं अपना देख लूँगी। और फिर उसके बार बार गाली देने की वजह से वो अपने बॉस के पास जाता है और एमा की फ़ाइल अपने बॉस से मांग लेता है। यानी कि अब इस फाइल का बॉस टाई है, जो कभी भी इस कर्जे को माफ़ कर सकता था।
जिसके बाद टाई उस फाइल को लेकर एमा के पास आता है और उसे कहता है कि देखो, मैं तुम्हारा कर्जा माफ़ कर सकता हूँ, लेकिन इसके बदले तुम्हें मेरे साथ हर दिन घूमना होगा और फिर जब ये ड्राइंग कंप्लीट हो जाएगी तो ये फाइल तुम्हारी, यानी कि तुम्हारा सारा कर्जा माफ़। अब ये सुनकर एमा उसे पूछती है कि क्या तुम्हें मुझसे प्यार तो नहीं हो गया, और ये सुन टाई की धड़कनें तेज़ हो जाती है। जिसके बाद वो दोनों मिलना शुरू करते हैं, लेकिन एमा उसके साथ कुछ भी नहीं खाती क्योंकि वो उसकी एक मजबूरी थी। वो बस शांति से बैठकर टाइम के गुजरने का इंतज़ार करती रहती है। और ऐसे ही बहुत से दिन बीत जाते हैं, जहां एक दिन एमा नोटिस करती है कि टाई उसके फादर का काफ़ी ख्याल रख रहा है, जिसे देख एमा के दिल में टाई के लिए इज्जत बढ़ जाती है। और आज पहली बार वो उसके साथ खाना खाती है, जिसे देखकर टाई काफ़ी खुश होता है। और अब एमा भी उसे पसंद करने लगी थी। लेकिन एक दिन टाई के लोग कुछ कर्जदारों को तंग कर रहे थे, तो टाई वहाँ पर उन सभी को मारने लगता है। और फिर उसी वक्त एमा भी वहाँ पर आ जाती है, जो टाई को लड़ता देख उसे उससे एक बार फिर से नफरत करने लगती है। टाई एमा के पास जाकर बातें करने की कोशिश करता है, पर एमा उसके ऊपर काफ़ी गुस्सा थी। वो उसे वहाँ से जाने के लिए कहती है। तो टाई अपने दिल की बात एमा को बता देता है कि वो उससे प्यार करता है और उसके साथ शादी करना चाहता है, पर एमा उसकी एक भी नहीं सुनती और अपने फादर को लेकर वहाँ से चली जाती है। अब टाई का दिल काफ़ी टूट चुका था। वो काफ़ी सारी दारू पीकर हॉस्पिटल में आता है और एमा से कहता है कि वो उससे कोई भी प्यार व्यार नहीं करता और कल मैंने जो कुछ भी बोला वो फिर से लेता हूँ। और ऐसे ही कई दिन बीत जाता है, लेकिन टाई एमा को भूल नहीं पाता। और फिर एक दिन उसे पता चलता है कि एमा के फादर इस दुनिया को छोड़कर चले गए। एमा इतनी गरीब थी कि उसके पास उसके फादर के फ्यूनरल कराने तक के पैसे नहीं थे। तो टाई वहाँ आकर उसके फादर का काफ़ी अच्छे तरीके से फ्यूनरल कराता है, जिसे देख एमा काफ़ी खुश होती है। जिसके बाद एमा और टाई एक हो जाते हैं और पूरी ज़िंदगी एक साथ बिताने का फैसला करते हैं। लेकिन ज़िंदगी को कुछ और ही मंजूर था और कहानी दो साल बाद शुरू होती है, जहां टाई आज जेल से आज़ाद हो रहा था। जेल से छूटने के बाद वो अपने घर आता है, जहां टाई के पिता अपनी ज़िंदगी से काफ़ी परेशान थे, क्योंकि टाई का बड़ा भाई और उसकी वाइफ उसके फादर से काफ़ी काम करवाया करते थे, जिस बात से टाई गुस्सा होकर अपने भाई को पीट देता है। अब थोड़ी देर बाद टाई एमा से मिलता है, जहां एमा उसे काफ़ी नफरत करती है। हालांकि टाई काफ़ी शर्मिंदा है, पर एमा उससे कहती है कि मैं आशा करती हूँ कि तुम जल्दी से मर जाओ, और ये कहकर वो वहाँ से चली जाती है। अब दोस्तों, एमा को उससे इतनी नफरत क्यों है? आखिर इन दोनों के बीच ऐसा क्या हुआ? तो चलिए इस बात को जानने के लिए हम दो साल पीछे चलते हैं, जहां एमा अपने फादर के इंश्योरेंस के पैसे से एक दुकान खोलना चाहती थी, लेकिन उसके पास इतने पैसे नहीं थे कि वो एक अच्छी दुकान ले सके। तो टाई कहता है कि टेंशन मत लो, मैं तुम्हारी हेल्प करूंगा। जिसके बाद वो अपने बॉस के पास आकर कहता है कि बॉस, अब मैं इस काम को छोड़ रहा हूँ क्योंकि मैं एमा के साथ एक न्यू लाइफ स्टार्ट करना चाहता हूँ। जिस पर उसका बॉस कहता है कि ठीक है, लेकिन तुम मेरी तरफ से जितने भी लोगों को पैसे उधार दिए थे वो सभी पैसे मुझे वापस चाहिए। तो इसीलिए टाई अपने पैसे लेने पादरी के पास आता है, लेकिन तभी टाई को एक अटैक आ जाता है, और फिर हॉस्पिटल में उसे पता चलता है कि उसे एक ब्रेन ट्यूमर है, जिसका इलाज करने के लिए उसे ढेर सारे पैसे लगेगा। खैर अब टाई और एमा एक दुकान देखने जाते हैं जो कि काफ़ी बड़ी और महंगी थी, तो एमा इसे खरीदने से मना कर देती है, लेकिन टाई कहता है कि हम यही शॉप खरीदेंगे। जिसके बाद टाई एमा से सारे पैसे लेकर बॉस के पास आता है और उसे सारे पैसे दे देता है, क्योंकि शहर में एक बहुत ही बड़ा जुआ होने वाला था जिसमें बॉस उसके इन सभी पैसों को लगाकर डबल करवा देगा और जैसे ही पैसे डबल होंगे तो वो शॉप ले लेगा। लेकिन उसी रात गैम्बलिंग एरिया में कुछ गुंडे हमला कर देते हैं जो कि टाई के सारे पैसे लेकर भाग जाते हैं। टाई उन्हें रोकने की पूरी कोशिश भी करता है, जिसके चलते उसे पता चलता है कि ये सभी लोग कोई और नहीं बल्कि उसके बॉस के ही आदमी थे, यानी कि बॉस ने वहां भी सभी लोगों के साथ साथ टाई को भी धोखा दिया। अब इधर एमा टाई का इंतज़ार कर रही थी, लेकिन काफ़ी देर तक टाई के ना आने के कारण दुकान की डील कैंसिल हो जाती है और एमा काफ़ी दुखी होती है। जिसके बाद एमा वहाँ से निकलकर टाई के पास आती है, जहाँ की उसकी हालत काफ़ी ख़राब थी और उसने काफ़ी दारू भी पी रखी थी। अब इन बातों बातों में इन दोनों के बीच फाइट भी हो जाती है और एमा उसे थप्पड़ मारकर वहाँ से चली जाती है। जिसके बाद टाई की फाइट एक बार फिर से कुछ ऑफिसर से होती है, जिसके चलते उसे जेल हो जाती है। लेकिन जल्द ही वो जेल से छूट भी जाता है, क्योंकि वो ब्रेन ट्यूमर होने की वजह से बहुत ही जल्द मरने वाला था। लेकिन वो ये बात किसी को भी नहीं बताता कि उसे ब्रेन ट्यूमर है। घर आकर वो कहता है कि मैंने वहाँ काफ़ी अच्छा बिहेव किया, जिस वजह से मेरी सज़ा कम हो गई। अब कुछ दिनों बाद टाई जैसे तैसे अपने बॉस का पता निकालता है और उसके पूरे ऑफिस को तहस नहस करने के बाद वो उसे अपने पैसे मांगता है, पर बॉस के आदमी उसे खूब मारते हैं। तो टाई उसे अपनी सिचुएशन बताता है कि कुछ ही दिनों में मैं मरने वाला हूँ और मुझे एमा से माफ़ी मांगनी है। तो अब बॉस को भी उसके ऊपर तरस आता है, जिसके चलते वो उसके पैसे वापस कर देता है। जिसके बाद टाई वो सारे पैसे लेकर एमा के पास आता है, पर वो उसके ऊपर काफ़ी गुस्सा थी और वो उन पैसों को भी नहीं लेती और वहाँ से चली जाती है। अब घर आने के बाद टाई देखता है कि उसके फादर अभी भी काम कर रहे थे, जिस बात से गुस्सा होकर टाई की उसके भाई के साथ भी फाइट हो जाती है, जिस पर उसके फादर उसे शांत रहने के लिए कहते हैं, क्योंकि अगर वो दोनों अपनी ज़िंदगी में कुछ ढंग का कर लेते तो उन्हें काम करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। फिर आखिरी बार टाई अपने पिता के पास जाता है। वो उनके साथ खूब सारी बातें करता है, उनके पैर दबाता है और कहता है कि अगर मैं मर जाऊं तो याद रखना कि मैं आपका एक अच्छा बेटा था। अब एक दिन टाई को एमा दिखाई देती है, जो कि एक दूसरे लड़के के साथ डेट कर रही थी, जिसे देखकर टाई काफ़ी खुश होता है, क्योंकि अब एमा के ज़िंदगी में खुशियाँ थी। लेकिन जब वो वहाँ से निकल रहा था तभी उसे उल्टियाँ होने लगती है, जिसके चलते वो वहीं पर बेहोश हो जाता है। और फिर अगले सीन में टाई की जब आँख खुलती है तो वो खुद को एक हॉस्पिटल में पाता है, जहाँ पर उसे पता चलता है कि एमा नाम की एक लड़की ने उसके बिल को पे किया है, यानी कि एमा ही उसे यहाँ पर लेकर आई थी।
अब इधर हम एमा को देखते हैं, जिसे एक ऑफिसर से पता चलता है कि कैसे टाई को धोखा मिला और अब कुछ ही दिनों में वो मरने वाला है, जिसे सुनकर एमा काफ़ी दुखी हो जाती है। और इधर टाई उस सिटी को छोड़कर जा रहा था क्योंकि वो नहीं चाहता था कि उसकी सिचुएशन के बारे में किसी को भी कुछ पता चले। लेकिन वो अपने फ्लाइट को पकड़ता इससे पहले ही एमा भागते हुए उसके पास आ जाती है, जहाँ पर वो एक दूसरे को देखकर काफ़ी रोने लगते हैं। जिसके बाद टाई को हॉस्पिटल में भर्ती कर दिया जाता है, जहाँ पर एमा उसका काफ़ी ख्याल भी रखती है। वो उसे कहानियाँ सुनाती है, वो उसे खुश रखने की पूरी कोशिश करती है और वो दोनों भी इस बात को जानते हैं कि टाई ज़्यादा दिन तक नहीं जी पाएगा। और फिर थोड़े दिन बाद टाई की मौत हो जाती है, जिसके बाद एमा काफ़ी दुखी होती है। उसके घर पर भी सभी लोग काफ़ी रो रहे थे। जिसके बाद टाई के फादर एमा से कहते हैं कि मरने से पहले टाई ने मुझे कहा था कि मेरी ज़िंदगी का पता नहीं, लेकिन मैं एक लड़की से बहुत प्यार करता हूँ, पर मेरी बेवकूफ़ी की वजह से सब कुछ बिगड़ गया। मैं चाहता हूँ कि अगर मैं मर जाऊँ तो आप उसका एक फादर की तरह ख्याल रखना, क्योंकि इस दुनिया में मेरे अलावा उसका कोई भी नहीं है। जिसके बाद एमा के फादर उसके साथ बातें करते हैं और फिर मूवी के आखिरी में हम देखते हैं कि एमा काफ़ी दुखी थी, वो रो रही थी। एंड इसी के साथ ये मूवी यहीं पर ख़त्म हो जाती है। सो गाइज़, अगर आप लोगों को ये मूवी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और ऐसी मूवीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। Thank you.